Friends, welcome in CGC online classes. मैं Ashish Srivastava आपके सीजीसी ऑनलाइन क्लासेस में आपका एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि B.Ed II Sem के group second Pedagogy of school subject biology का यूनिट फर्स्ट का हम लोग बात कर रहे थे। तो लेक्चर वन एंड टू में हम लोगों ने यूनिट फर्स्ट के फर्स्ट पोर्शन को हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। आज के इस लेक्चर नंबर थ्री में हम लोग इस सब्जेक्ट के Pedagogy सब्जेक्ट के जो टीचिंग बायोलॉजिकल साइंस है उसके एम्स एंड Objectives के बारे में डिस्कस करेंगे कि इस पर्टिकुलर स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स के आ, इसका एम्स क्या है, इसके Objectives क्या है, इसको अलग-अलग तरीके से हम लोग जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं कि what is the aims and objectives of biological science. Biological science को स्टार्ट करने से पहले, पर्टिकुलर उसकी एम्स एंड Objectives को जानने से पहले, पहले हम लोग ये जानते हैं कि स्पेसिफिक एम्स और जो जनरल एम्स जो बात करते हैं और Objectives की बात करते हैं, तो इन दोनों में डिफरेंसेस क्या है, जो कि इन दोनों में जो Learning Objectives की बात करते हैं तो इस दोनों में स्पेसिफिक क्या ऐसा क्या डिफरेंसेस है जो दोनों दोनों को अलग-अलग बताता है। जैसा कि दोनों का जो जो टर्म्स है वो एज लाइक सिनोनिम्स ही है। तो स्टार्ट करते हैं। तो जो Learning Objectives है वो आपको एक तरीके से गाइड करता है कि जो भी हम एज ए लर्निंग जो भी स्टूडेंट्स को जो सिखाना चाह, चाहते हैं वो कहीं ना कहीं वो एक मीनिंगफुल हो और उनमें कोई ना कोई एक डिज़ायर्ड बिहेवियरल के आउटकम्स के रेफरेंस में होना चाहिए। तो Learning Objectives जो एक तरीके का आपका एक हेल्प करता है, आपके जितने भी क्वेश्चनिंग है जो आपने पहले प्री प्लानिंग किया है वो एक तरीके से अटेंशन करने में, वो फोकस करने में वो आपको एक डिटरमाइन करता है, निर्धारित करता है कि आप स्टूडेंट्स को एक्सपेक्टेड आप क्या सिखाना चाहते हैं, अपने उस कंटेंट मटेरियल में आपने कौन सी लर्निंग एक्टिविटीज़ रखी है कि जिनके रेफरेंस में आपने क्वेश्चंस आपने बनाए हैं, उसके बिहाफ पर आप क्या बच्चों को सिखाना चाहते हैं। तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट हम यूज कर रहे हैं कि डिज़ायर्ड बिहेवियरल आउटकम्स की जो बात कर रहे हैं वो किस तरीके से हमारा प्री प्लान होना चाहिए, कि क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो एम्स एंड Objectives जो है आपका एक तरीके का टीचिंग लर्निंग स्ट्रेटजी है जो हम पहले से प्री फेज टीचिंग में हम इसको डिसाइड करते हैं। जैसा कि आप लोगों ने टीचिंग आपका टेक्नोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन में आप लोगों ने टीचिंग के फेजेस पढ़े होंगे, तो एम्स एंड Objectives जो प्रोसेस है आपका ये प्री फेज प्लान है। यहाँ पे हमें स्टूडेंट को क्या पढ़ाना है और क्या टॉपिक रखने हैं, उस टॉपिक के रेफरेंस में हमें कैसे कंटेंट रखने हैं, हमारे टीएलएम क्या होगा, वो वो स्ट्रेटजी क्या होगी, और सबसे बड़ी बात उस टॉपिक को डिसाइड करने के से पहले उस टॉपिक के रेफरेंस में हम बच्चों को क्या सिखा सकते हैं इस टॉपिक को पढ़ाने के बाद, यही आपका एम्स एंड Objectives के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो बात करते हैं what is the meaning of learning objectives. अब ये देखिए एक क्वेश्चन है आपके लिए कि Are Learning Objectives External, क्या जो Learning Objectives है क्या वो एक्सटर्नल है? तो हम बात करते हैं, तो जैसे कि हम एजुकेशन के एम्स है जिसको हम स्कूल्स में जो वो एजुकेशन को हम, आ, जो हम अचीव कर सकते हैं एज लाइक जैसे Objectives है, तो ऑब्जेक्टिव क्या है वो आपका एक एम का ही एक पार्ट है। तो जब हम बात कर रहे हैं कि Objectives एम का ही एक पार्ट है, तो मीन्स इसका यही हुआ कि एम्स जो है आपका एक ब्रॉड टर्म है, एक गोल है आपका, और उस गोल को, उस एम्स को अचीव करने के लिए जो भी हम प्रोसेस, जो स्टेप्स लेते हैं वही हमारा क्या कहलाता है, Objectives. तो it indicates an end point of possible achievement, मतलब कि उस अचीवमेंट को हम प्राप्त करने के लिए हमारा एंड पॉइंट क्या कहलाएगा, एम्स कहलाएगा, और अचीवमेंट प्रोसेस जो है वो हमारा क्या कहलाएगा, Objectives. तो Objectives क्या है आपका, इमीडिएट अटेनेबल गोल्स है कि एटवंस जो हम एक्शन करते हैं उस एम्स को प्राप्त करने के लिए, तो वो आपका क्या है, ऑब्जेक्टिव है कि स्टेप बाय स्टेप हम किस तरीके से अपने गोल को अचीव कर सकते हैं। यदि हमें अपने स्कोर में 90% लाने हैं तो उस 90% लाने के लिए आप जिस तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हो, आप गोल को प्राप्त करने के लिए स्टेप ले रहे हो कि किस तरीके से हम प्लान करें कि हम अपने अचीव को, अ, अचीवमेंट ले ला सकें उसमें, तो पर्टिकुलर उस सब्जेक्ट के जो स्पेसिफिक है वो क्लियर कट होना चाहिए कि हमें क्या, अ, बच्चों को सिखाना है। तो इसका मतलब ये है कि ये चीज़ हमारी पहले से प्री प्लानिंग होनी चाहिए। तो यहाँ पे टीचर्स और स्टूडेंट्स के बीच में ये उतना ही इंटरेक्शन जितना बेहतर होगा, वहाँ पे वो स्टूडेंट्स को वो डिज़ायरेबल जो स्टूडेंट्स को सिखाना चाहते हैं वो पहले से हमारा क्या होना चाहिए, निर्धारित होना चाहिए। इसीलिए जो Objectives है एक तरीके का आपका टीचिंग प्रोग्राम बनाता है आपका, जो कि उसका कोई ना कोई एक मीनिंगफुल होना चाहिए, ठीक है, जो कि वो इंडिकेट करता है कि हम स्टूडेंट्स में क्या बिहेवियरल चेंजेस लाना चाहते हैं। तो ये टीचर वहाँ पे जस्टिफाई कर पाएगा एट लास्ट अपने टीचिंग के कंप्लीट होने के बाद वो डिसाइड कर पाएंगे कि जो भी हमने इंस्ट्रक्शन दिया है तो उस इंस्ट्रक्शन के कंप्लीट होने के बाद स्टूडेंट्स के, अ, लर्निंग आउटकम्स को वो चेक कर सकते हैं कि हमने कौन-कौन से Objectives पर काम कर लिया है। तो it's a teaching learning process जो है आपका, ये आपका एट वन चलता रहता है, ये कि हमारे कौन से हमारे Objectives कंप्लीट हो चुके हैं, किसमें कंप्लीट नहीं हुए हैं। तो ये प्रोसीजर है आपका Aims and Objectives, ठीक है। तो aims is a broad term और आपका Objectives जो है आपका, उस objective is a part of an aim, ठीक है। अब इसकी कुछ डिफिनीशंस पे बात करें तो एक आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, सी वी गुड की एक डिफिनीशन है कि Objectives as an end towards which a school sponsored activities is directed. Means कि, कि हमें उस इन टूवर्ड्स का मतलब ही है यहाँ पे कि वो गोल है, तो स्कूल स्पॉन्सर्ड जो स्कूल सारे एक्टिविटीज़ कराता है उसको कंप्लीट कराने के लिए वो हमारे क्या कहलाते हैं, Objectives. आर मोहन की एक ये डिफिनेशन है, an objective as a point और an end view of the possible achievement in terms what a student is able to do when the whole education system is directed towards educational aims. Educational aims मतलब कि किन किन डायरेक्शंस में कौन-कौन से चीज़ों को हमें सिखानी है, क्या उनका जैसे साइंटिफिक टेम्पर है, साइंटिफिक इंटरेस्ट है उनका, तो कई तरीके के फील्ड हैं, तो किस फील्ड के रेफरेंस में आप स्टूडेंट्स के बिहेवियरल में चेंजेस लाना चाहते हैं, वो ऑब्जेक्टिव आपका एक पॉइंट है या एक इन व्यू है जो हम, आ, पॉसिबली अचीवमेंट करना चाहते हैं, जो स्टूडेंट्स को सिखाना चाहते हैं, ठीक है। तो अब आपको थोड़ा एक जनरलाइज कर पा रहे होंगे कि हमारा जो एम्स है और वो क्या है, एक Objectives क्या है, ये क्या है। तो यदि दोनों के मीनिंग्स को यदि हम रेफरेंस में समझ रहे हैं तो दोनों ही एक तरीके से देखा जाए are usually taken as synonymous terms in education. दोनों का यूज हम शिक्षा के क्षेत्र में हम यूज करते रहते हैं, बट ये है कि जो एम्स है वो एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। तो इसका मतलब ये है कि वो एक लॉन्ग टर्म की प्लानिंग है कि हमें इस तरीके से अचीवमेंट करना है, ये गोल हमें करना ही है, ठीक है। और Objectives क्या है, उस means of achieving this aims and definite way, उस, उस वे को, डेफिनेट वे को हमें, अ, प्राप्त करने के लिए जो हम स्टेप ले रहे हैं वो अचीविंग वो हमारा मीन्स है, वो मीडियम है, वो सोर्सेस है, वो सभी क्या कहलाएंगे, हमारे Objectives कहलाएंगे। ठीक है, जो तो अब हम बात करें कि the aims of teaching science can be broken down into smaller objectives. इसको इस तरीके से ये भी समझ सकते हैं कि हमारा जो टीचिंग साइंस सब्जेक्ट्स है, उस यदि हम उसके एम्स की बात करें तो उसको हम छोटे-छोटे हम स्मॉलर छोटे-छोटे Objectives में इसको तोड़ करके समझ सकते हैं, जो कि ये एक हेल्पफुल होगा हमारे लर्निंग एक्सपीरियंसेस को एनहेंस करने में, और जो हम इंडिविजुअली स्टूडेंट्स को सिखाना चाहते हैं वो डिज़ायरेबल चेंजेस को हम लाने के लिए इसके, इसकी हम क्या कर सकते हैं, हेल्प ले सकते हैं। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल यदि हम समझें, मैंने आपको एक एग्जांपल दिया हुआ है कि जैसे democracy is our aim to be achieved in the country. ठीक है, कंट्री में हमें अचीव लाने के लिए मैं डेमोक्रेसी क्या है, एक हमारा क्या है, एम है। तो इसमें सारे लोगों का इन्वॉल्व होना एक जजमेंट के रूप में वो हमारा क्या है, Objectives. लोगों के सजेशंस, व्यूज, आइडियाज़, उस तरीके के हमारे कंट्री को डेमोक्रेटिक कंट्री बनाने में जो हमारे स्टेप्स हैं वो हमारे क्या हैं, ऑब्जेक्टिव हैं। तो एक तरीके से such a value of democracy in a school the students should be given an opportunity of freedom of expression in the educational process to achieve the objective. तो यहाँ पे opportunity of freedom of expression है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स का इन्वॉल्वमेंट होना, तो वहाँ पे एज लाइक टीचर्स एज्यूम कर सकता है कि उसके द्वारा जो किए गए जो प्रोसेस हैं, जो भी वो स्ट्रेटजी कर रहा है वो राइट वे में है कि नहीं है। तो ये जो बात कर रहे हैं राइट वे, राइट पाथवे पर काम करना, वो काम करना ही क्या कहलाता है, Objectives. कि यदि उस सही डायरेक्शंस में यदि टीचर काम कर रहा है क्लासरूम में, तो एटवंस वो एक तरीके से अपने आप को खुद इवेलुएट भी कर सकता है कि क्या हम इस तरीके से प्रोसेस को करने के बाद हम अपने एम्स को प्राप्त कर पाएंगे कि नहीं। जो वर्ड हम बोलते हैं लर्निंग आउटकम्स। ठीक है, तो टीचर का दोनों का रोल होता है कि वो ये भी देखे कि हम स्टूडेंट्स में वो लर्निंग आउटकम्स कंप्लीट हो पा रही है या नहीं, या फिर वो ये भी चेक करे कि हमने जो प्री प्लान किया था टीचिंग Objectives को वो हमारे कंप्लीट हो रहे हैं कि नहीं, दोनों तरीके से। तो जो नेक्स्ट हमारा जो बात है यहाँ पे कि the objectives of science teaching are formulated, तो कई तरीके के बेसिस पर हम अपने Objectives को निर्धारित करते हैं, जैसे फिलोसफिकल है, सोशियोलॉजिकल है, साइकोलॉजिकल है। ये मेनली तीन आपके बेसिस होते हैं अपने Objectives को डिसाइड करने के लिए। ठीक है, फिलोसफिकल एप्टीट्यूड होना चाहिए, सोशियोलॉजिकल बेसिस पे होना चाहिए, और सबसे बड़ी बात जो हमारे Objectives होने चाहिए वो साइकोलॉजिकल बेसिस पे होने चाहिए, क्योंकि हमें जब तक लर्नर को जब हम अच्छे तरीके से समझ करके Objectives नहीं बनाएंगे तो हमारे लर्न जो Objectives है उसका कोई मीनिंग नहीं रह जाता है, क्योंकि जो हम स्टूडेंट्स को सिखाना चाहते हैं वो तभी हम सिखा सक-, सकते हैं जब हम अपने लर्नर को एक बेहतर तरीके से समझेंगे नहीं, ठीक है। तो इसके लिए इन बेसिस पर काम करने के लिए हमें ये पता होना चाहिए कि, कि कौन-कौन से हमें स्टेप्स पर काम करना चाहिए। तो सबसे पहला जो है the capabilities of the learner, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके लिए जब आप Objectives का आप डिसाइड कर रहे होगे। तो जो needs and abilities of the learner are important when we frame the Objectives. जब हम अपने Objectives को फ्रेम कर रहे होते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि उस लर्नर की नीड्स और एबिलिटीज़ क्या है, उसकी आवश्यकता क्या है और उसकी योग्यता क्या है। एंड then हमें काम करना चाहिए कौन से प्रिंसिपल पे, psychological and principle, uh, sorry, uh, physical principles पे। इन दोनों चीज़ प्रिंसिपल्स पे काम करने के बाद हमें अपने Objectives को, अ, निर्धारित करना चाहिए। नेक्स्ट हमारा जो स्टेप है the requirements of the society. हम बात करते हैं कि हम जो educational aims and Objectives plan कर रहे हैं तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि उस साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो इन्फ्लुएंस है वो कितना परसेंटेज या किस तरीके से हमारे सोसाइटी पर इम्पैक्ट डाल रहा है और हम इसमें क्या बेहतर तरीके से इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। यदि हम इसको एक, अ, दूसरे तरीके से समझें तो हमें ये पता होना चाहिए कि what is the need of society, हमारे सोसाइटी की नीड्स क्या है। तो यदि हमें ये पता है कि हमारे सोसाइटी के सराउंडिंग्स बिटवीन हमारे में क्या चेंजेस ला सकते हैं, तो उस तरीके से हम अपने लर्निंग आउटकम्स के रेफरेंस में हम अपने Objectives को डिसाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो स्टेप होता है the nature of the content. हमारे उस कंटेंट का नेचर कैसा होना चाहिए, उस कंटेंट की प्रकृति कैसी होनी चाहिए जो हम डिसाइड कर रहे हैं। It is a very most important of the अपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस, क्योंकि हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा सब्जेक्ट मैटर का कंटेंट कैसा है। यदि वो मीनिंगफुल नहीं है, अंडरस्टैंडिंग नहीं है, उसकी लैंग्वेज सही नहीं है, तो स्टूडेंट्स के रेफरेंस में वो कोई उसका मतलब नहीं रह जाता है। इसलिए हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हमारा जो सब्जेक्ट मैटर है वो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ना हो और दूसरी बात वो ज़्यादातर अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग वाला ना हो। यहाँ पर स्टूडेंट्स, क्योंकि आपके क्लासरूम में जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो आपके इंडिविजुअल डिफरेंसेस के बेसिस पर हैं, तो हमें अपने कंटेंट मैटर को ऐसा रखना है, ईजिली रखना है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स उस कंटेंट को आसानी से समझ सकें और अपने एक्सपेक्टेड वैल्यू जो है वो उस, इसके द्वारा डेवलप कर सके। Next, the aims of the educational system. The Objectives should be able to achieve the aims of education. हमारे जो Objectives हैं वो पर्टिकुलर जो आप डिसाइड कर रहे हो एम्स को, वो ओवरऑल सबको कंप्लीट करते हो, ये भी ध्यान रखना है। And the constants in implementation, the objectives should not be difficult in implementation. ये भी ध्यान रखना है कि यदि आपकी टीचिंग कंप्लीट होने के बाद यदि ऐसे कुछ डोमेन रह गए कि जो आपने अचीवमेंट नहीं कर पाए हैं, तो कुछ उसमें प्रोसीजर रह पाएँ तो उसमें हम बाद में उसमें कुछ इम्प्लीमेंट कर पाएँ, ठीक है। इसलिए ये ध्यान रख करके कि हमें क्लासरूम में अचीवमेंट करने के लिए हमें Objectives इस तरीके से रखने हैं कि हमारे उस कंटेंट में सारे Objectives कंप्लीट हो जाएं। ऐसा ना हो कि हमें Objectives डिसाइड करने के बाद हमने देखा कि वो कंटेंट में है ही नहीं, तो उस कंटेंट के रेफरेंस के आधार पर हमें अपने Objectives बनाने हैं, ठीक है। तो ओवरऑल आपने समझा कि यहाँ पर आ, ये mental age, ability of the learners को ध्यान में रख कर बनाना है और साथ ही साथ स्टूडेंट्स के प्रीवियस नॉलेज, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस के बेस पे और ज़्यादा से ज़्यादा जो मॉडर्न नीड्स हैं उनकी उसको ध्यान में रख करके हमें अपने Objectives को बनाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपने ये समझा। अब नेक्स्ट हम लोग समझते हैं कि what is the criteria of selecting the Objectives. कि अभी तो हमने ये जाना है एज उसकी कौन-कौन से किन-किन बेसिस के रेफरेंस में हमने अपने Objectives बनाने हैं। अब ये यहाँ पर समझना है कि कौन-कौन से ऐसे क्राइटेरिया हैं जब हमें ध्यान देने हैं कि Objectives को कैसे हमें सेलेक्ट करने हैं। तो स्पेसिफिक सबसे पहला हमारा जो क्राइटेरिया है, a good objective should not be vague, it should be specific and directed towards an activity. जो आपका Objectives होना, होना चाहिए वो पिन टू पॉइंटेड होना चाहिए कि पर्टिकुलर उस एक्टिविटी के बाद वो हमारा Objectives कंप्लीट हो जाए, ठीक है। उसके बाद unambiguous, a good objective should not be ambiguous, it should be clear in specifying the required outcomes. ये आपके डिपेंड करेगा कि हमारा जो आउटकम्स है किसके बेसिस पर है, हमें क्या सिखाना है, उसके रेफरेंस में हमारा ये प्री प्लान हमारा डिसाइडेड होना चाहिए। और Objectives जो है आपका नेक्स्ट अप्रोप्रिएट होना चाहिए, ठीक है, जो पर्टिकुलर उस स्टूडेंट्स के मेंटल एज और लर्नर के मैच्योरिटी स्टेज पर डिपेंड हो, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा जो क्राइटेरिया है वो प्रैक्टिकेबल है कि Objectives जो होना चाहिए वो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस के, के आधार पर होना चाहिए। इस तरीके से हमें उनको सिखाना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इसमें इंटरेक्ट करें, इन्वॉल्व हों, तो ज़्यादा से ज़्यादा जब वो प्रैक्टिकली एक्सपीरियंसेस करते हैं तो वो नॉलेज कहीं ना कहीं उनके लिए क्या होता है, एक तरीके से लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए इस्टेब्लिश होता है।
नेक्स्ट हमारा feasibility objective should be practically possible to achieve in the classroom. जैसा कि हमने बताया ही कि हमारे जो Objectives होने चाहिए उसमें प्रैक्टिकली एक्सपीरियंसेस ज़्यादा होने चाहिए। खास करके हम जो साइंस सब्जेक्ट की बात करते हैं तो बायोलॉजिकल साइंस या हो या साइंस सब्जेक्ट हो, उसमें प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस और एक्सपेरिमेंट इस तरीके के टर्म्स को हम ज़्यादा यूज करेंगे। तो यहाँ पर Objectives में हम knowledge, understanding it's a common, but application is the most important objectives, इसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा इस पर वर्क करेंगे। अब बात करते हैं कि what is the specific objectives of teaching biology, कि कौन-कौन से ऐसे Objectives हैं जो हम पर्टिकुलर टीचिंग बायोलॉजी में यूज करते हैं, क्योंकि बहुत ढेर सारे आपके Pedagogy सब्जेक्ट्स हैं और हर जगहों पे आपको यूज करना है, बट ये ध्यान रखना है कि कौन से Objectives जो डिफ़र करते हैं अदर सब्जेक्ट से, वो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहला जो है providing practical knowledge of the content, उस कंटेंट का उनको पता होना चाहिए कि कहाँ पे इसको हमें यूज करना है, तो प्रैक्टिकली नॉलेज उनको पता होना चाहिए, सबसे पहला एक चीज़ आपका। तो यहाँ पे रिकॉल, इसके बाद रिकग्निशन, इस तरीके से साथ साथ अप्लीकेबल, अप्लीकेशन पर भी आपको काम करना है। प्रोवाइडिंग एडवांस इंफॉर्मेशन, उस नॉलेज को लेकर के एक चेनिंग में आपको कोरिलेट करते हुए आगे की तरफ इसको ये भी स्टडीज़ कराने में आपको प्रोवाइड कराना है। कौन-कौन से स्किल्स पर काम करना है, रिमेम्बरिंग, अंडरस्टैंडिंग, साथ ही साथ interest, appreciation, application and analysis, ये आपके मेजर आपके स्टेप्स हैं Objectives के। इस पर आपको ध्यान में रख करके अपने टीचिंग ऑफ लाइफ साइंसेस के आपके Objectives बनाने हैं। नेक्स्ट हमारा है stimulating the spirit of investigation and invention, क्योंकि साइंस सब्जेक्ट ही है कि वो वेरीफाई करता है जो फैक्ट्स है, जो कंटेंट है उसके बारे में जानने के लिए। तो इस तरीके से लर्नर में, लर्नर में हम वो स्पिरिट हम, अ, उनका डेवलपमेंट कर पाएँ, इस तरीके से हमें Objectives बनाने हैं। नेक्स्ट हमारा improving the power of observation and experimentation, जैसा कि हमने बताया कि साइंस टर्म्स के ये दो आपके मेजर आपके क्या हैं स्किल्स हैं, इस पर आपको इम्प्रूव करने के लिए, उनको डेवलप करने के लिए आपको Objectives बनाने हैं। तो ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन। नेक्स्ट हमारा जो आपका क्राइटेरिया है वो प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटीज़, स्टूडेंट्स के लर्नर के ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटीज़ को डेवलप कर सके, वो अंडरस्टैंड कर पाएँ कि हमारे जो मॉडर्न लाइफ है उसमें हमारे बायोलॉजिकल साइंस का क्या यूटिलाइजेशन है, क्या इम्पोर्टेंस है, हम उसका कहाँ कहाँ किन किन जगहों पर हम यूजेज कर रहे हैं, ये बात वो जान सकें, कोरिलेट कर सकें। नेक्स्ट हमारा जो आपके जो इन्फॉर्मेशन है, जो फैक्ट्स है, वो एक तरीके से वो ओपन माइंडनेस अपनी बात को रख पाएँ और उस पर ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बात रखने के लिए एक रिफ्लेक्टिव थिंकिंग रख पाएँ, तो ये चीज़ें उनकी डेवलप कर सकें इसके थ्रू। इस तरीके से हमें अपने Objectives को फ्रेमिंग करना है। नेक्स्ट द वैल्यूज़, वैल्यूज़ इसके थ्रू आपको सिखानी है, खास करके जो फ्रेटर्निटी है, इक्वलिटी है, फ्रीडम है, डेमोक्रेसी है, इस तरीके से चीज़ों को आपको स्टूडेंट्स में यहाँ पे प्रैक्टिकली एक्सपीरियंसेस के थ्रू हम डेवलप कर सकते हैं। ठीक है, अब हमने ये जाना इस तरीके से कि हम अपने Objectives का क्राइटेरिया हमारा क्या-क्या हो सकता है। तो अब जो डिज़ायर्ड Objectives हैं वहाँ पे remembering, understanding, applying and analysis, ये आपके पर्टिकुलर टॉपिक, यूनिट, इस तरीके के टर्म्स में रेफरेंस में आपको बनाना होता है और यही आपका एक अप्लीकेबल के रूप में हम इसे स्पेसिफिक Objectives के रूप में हम एज अ ब्रॉडली यदि हम बोल सकें तो इसे हम बोलते हैं Learning Objectives. तो यहाँ पे इस तरीके से आपको काम करना है कि हम कौन-कौन से टर्म्स में हमें स्टूडेंट्स में डिज़ायर बिहेवियर लाना चाहते हैं, तो इसको आपको फ्रेमिंग करके आपको बनाना है। ठीक है, तो अब आपने ये जान लिया कि जो Learning Objectives है वो स्टेटमेंट्स वो एक स्पेसिफिक है, ऑब्जर्वेबल टर्म्स के रूप में है, जो हम स्टूडेंट्स को हम सिखाना चाहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अपने इस टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में हम इंगेज करके हम अपने Objectives को अचीवमेंट करते हैं। ठीक, तो aims of learning biological science, यदि हम बात करें कि what is the biological science, sorry what is the aims of learning biological science, तो like knowledge, understanding of science, nurturance of process skills, development of scientific attitude, scientific temper. तो ये आपके क्या हैं, एम्स हैं। इस तरीके से कई ढेर सारे आपके एग्जाम्पल्स हैं जो स्क्रीन पर दिख रहे हैं। इस रेफरेंस में आप अपने जो पर्टिकुलर आपका टॉपिक है उस टॉपिक के रेफरेंस में हम अपने Objectives को डिसाइड करते हैं। ठीक है, तो अब आपने ये जाना कि एम्स हमारे क्या हैं एंड द Objectives, हम अपने Objectives को कैसे डिसाइड करते हैं, उनके क्राइटेरिया क्या होते हैं, उनके स्टेप्स क्या हैं। तो इस तरीके से यदि हम इसके features of well developed learning objectives को यदि समझें कि कौन-कौन से हमारे Learning Objectives को डेवलपिंग करने में और उनके खास करके उसके फीचर्स क्या हैं, तो स्टार्ट करते हैं। तो learning objectives of biological science should be constant with the aims of biological science as well as cognitive ability of the learner. तो हमारा जो वेल डेवलप्ड Learning Objectives होना चाहिए वो सबसे पहले हमारा जो स्टार्ट होना चाहिए वो कॉग्निटिव डोमेन पर स्टार्ट होना चाहिए, जो कि आपके ब्लूम्स टैक्सोनॉमी के अंतर्गत आता है, जिसमें कॉग्निटिव डोमेन में आपका नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन, एप्लीकेशन, उसके बाद analysis, synthesis, evaluation, it's a sequence. यहाँ पर पर्टिकुलर हम उस टॉपिक के रेफरेंस में हम अपने इस Objectives को डिसाइड करते हैं, ठीक है। और उस, अ, लर्नर के हमें, अ, नीड्स, एबिलिटीज़ और लर्निंग डिफ़िकल्टीज़ को ध्यान में रखते हुए, उसको माइंड करते हुए हम यहाँ पे डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो जो हमारे features of well Learning Objectives की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर यही आपको ध्यान रखना है कि जो भी हमें अपने Objectives बनाने हैं वो हमारे सीक्वेंस वाइज उस टॉपिक, उस कंटेंट को कंप्लीट करते हुए हों, और यदि हम उसमें कुछ मॉडिफाई करना चाहें तो इतना वो फ्लेक्सिबल भी हो, रिजिड ना हो, उसमें हम कुछ इम्प्लीमेंट करना चाहें तो हम आसानी से कर सकें, ठीक है। Learning evidence be observable by observing performance of the learner. हम ये भी चेक कर सके कि लर्नर को जो हम सिखाना चाहते हैं वो वहाँ तक, कहाँ तक आपका, अ, अचीवमेंट हम कर चुके हैं। तो इस तरीके से हमारा जो Objectives होना चाहिए वो लर्नर सेंटर होना चाहिए, न कि टीचर सेंटर। तो इस तरीके से हमें पहले ये ध्यान रखना है कि हमारे लर्नर की, अ, वो नीड्स क्या है, वो एबिलिटीज़ क्या है, इस तरीके से हमको निर्धारित करके हमें अपने Objectives को प्री प्लान करना है, ठीक है। अब जैसे, अ, फॉर एग्जांपल कि हमें कोई, अ, फूड चेन है, तो उस फूड चेन का हमने फ्लो डायग्राम हमने बनाया, दिखाया, और इस पर हमने ध्यान दिया कि to identify the interdependence between biotic and abiotic components. तो यहाँ पर हम यदि हम बात करें तो सबसे पहला यहाँ पे स्टूडेंट्स ने उस बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स पर उन्होंने रिकॉल किया। तो recall and recognition it's a Objectives of knowledge. ये ध्यान दे रहे हैं कि रिकॉल कर रहे हैं कि बायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट्स होता क्या है। उसके बाद यदि इसके बारे में हम एक्सप्लेन कर रहे हैं तो ये हमारा अंडरस्टैंडिंग Objectives में चला गया, जो कि स्पेसिफिक Objectives है। यदि यहीं पर आपका बायोटिक एंड बायोटिक कंपोनेंट्स के हम, आ, यूजेज, उनकी चीज़ों के बारे में बता रहे हैं, तो वहाँ पे एप्लीकेशन एनालिसिस हो गया कि इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस क्या हैं। इन दोनों के डिफरेंसेस के बाद कंक्लूजन निकाल रहे हैं तो हमारा सिंथेसिस हो गया, और इन दोनों की मेरिट्स और की चीज़ों के बारे में बता रहे हैं तो इवोल्यूशन हो गया। तो यहाँ पे इस तरीके से सीक्वेंस वाइज हम Objectives को डिसाइड करते हैं।
तो अलग-अलग आपके स्क्रीन पर और ढेर सारे एग्जाम्पल्स देख रहे हैं, इसको आप देख करके समझ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका Learning Objectives जो है एक यूनिट के लिए एक कॉम्प्रिहेंसिव आपका देखने को मिलता है, जो कि हम कई ढेर सारे हम, आ, सीक्वेंस वाइज जैसे रिमेम्बरिंग, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन, स्किल्स। अब स्किल्स प्रोसेस में हम कई ढेर सारे आपके भी हैं, चाहे वो प्रॉब्लम सॉल्विंग है, क्रिटिकल एंड क्रिएटिव थिंकिंग है, कम्युनिकेशन है, and research in the context of biological science. यहाँ पर इस तरीके से एज ए ब्रॉड टर्म में हम अपने Learning Objectives को डिसाइड करते हैं। तो आज के इस लेक्चर में आपने Learning Objectives को आपने ध्यान से समझा कि Learning Objectives होता क्या है, और Learning Objectives के साथ साथ आपने एम्स एंड Objectives के बारे में जाना, और उसके बाद aims and objectives of the, uh, teaching of biology, uh, science इसके बारे में आपने जाना। तो अब आपको कैसे इसके, अ, बायोलॉजी सब्जेक्ट के क्या टी-, Objectives हैं, उसको कैसे हम, अ, उसके क्या-क्या क्राइटेरिया हैं, कैसे हम उसके Objectives बनाते हैं, ये आपने जाना। आज के इस लेक्चर के बाद आप लोगों को, अ, historical background of biology science इसके बारे में पढ़ाया जाएगा। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। Okay, thank you class.